हलो गाईज, I am दिलिप कुमार विस्वास, वेलकम टू लर्न बाई टेनर, आज हम सब लाए हैं, भी लुक आप में पार्ट थ्री वीडियो, इससे पहले भी दो वीडियो हम सब अपलोड कर चुके हैं, उसमें देखें भी लुक आप से कैसे हम सब सार्चिंग करते हैं, सीट ओपेंड कर रहा हूं, वहाँ पार जाकर थोड़ा डिटेल्स बोल रहा हूं, देखें, मेरा एक्सेल सीट ओपेंड हुआ है, यहां पर क्या लिखा हुआ है, सेल्स रिपोर्ट औप इंपलोई, एक छोड़ा सा डेटा है, एक छोड़ा सा मिस डेटा है, इसमें क्या है sales report दिया हुआ है, 17 employee है, उसका sales report है, ठीक है, तो आज क्या सिखना है, आज सिखना है, भी look up से searching नहीं करना है, searching तो बहुत हम सब कर चुके हैं, दो-दो वीडियो हम सब लाए है, multiple के तना, 8 तरीका से हम सब दिखाए कैसे search करते हैं, भी look up से, आज हम सब क्या करना है, data compile, अभ मेरा पास 17 employee है, ठीक है, मानो मेरा office में 17 employee है, अभी boss ने बोला है, 17 employee को bank account number लाने के लिए, bank account number हो सकता है, जो incentive होता है, sales वाले बंदा का, उस सब का incentive, bank में transfer करें, इसलिए bank account number सब को सब से मांगा है, ठीक है, अभी इसी 17 बंदा में कोई-कोई bank account number लाया है, कोई-कोई नहीं सारा problem हो सकता है, किसी का account open नहीं होगा है, ठीक है, तो मानो एकた अभी maintain कर रहा है, गोह सब बंदा bank account number लाया है, उस अब बंदा का record maintain कर रहा है, तो एक file दिखिए, मैं तो अलग सा file है, demo करके, अलग सा file में मानो एक मेंन्टन कर रहा है वो देखिए ऐलाक सा फाल में उपन कर रहा हूं देखिए टीकõप में MS got होगा देखिए bank account इसी को मैं open कर रहा हूं जो सब इस्टा बैंक अकॉन नमबर दिया है उसी का details यहां पर है यहां पर देख सकते bank account details of employee जो जो बंदा bank account number दिया है उसी का details यहां पर है कितना उसा सब्सक्राइब 4 ryc जो मैं बोल रहे थे जो बंदा bank account number दिया उसी का details यहां पर है को इस्टा meditation कर रहा है अभी है अब है कि इस मानो बहुष कुछ दिनों का बात कुछ दिनों का बात बॉस ने e-c receipt किया है बहुए कॉन-कॉन inployed bank अक्रर number दिया है और कौनकों employee bank intern number नहीं दिया है दोनों का record मुझे चाही है ठीक है तो हमाने के e-stubको बोला है दोनों का e-cott मुझे चाही है पठट पठ लियाओ खौनसा कौनसा e-stub bank account number दिया है कौनसा कौनसा e-stub नहीं दिया है उसका दो ही रिपोट्ट चाहिए जो नहीदी या क्यों नहीं दे रहा है त치कर उसको फोन करके बोलेगा क्यों नहीं से बॉर्पों क्मज्स to button आब कौन सा बंदा दिया है कौन सा नहीं दिया है सबसे पहले अभी मुझे क्या करना होगा जो इस टब फाइल मेंटेन किया था कौन सा बंदा बंदा बैंक कर नमबर दिया है उसी फाइल में जा रहा है तो इस देखिए उस फाइल में कैसे गिया हूँ तो all tap, all tap करने से ही हो जाएगा, कुछ नहीं करने का जोड़त नहीं, all tap मतलब होता है, file को switch करना, switch मतलब एक file से अलग file में जाना, ठीक है, देखिए, मेरा skin में भी दिखा रहा है, all plus tap, okay, clear हो गिया, अब ही मुझे क्या करना होगा, सबसे पहले जो बंदा bank account number maintain कर रहा था, ज अब ही इसी data को क्या करेंगे, boss को भेज देंगे, boss को बोलेंगे, यही 6 बंदा दिया है, ठीक है, तो boss को में तो फाइल भेज दिया हूँ, अब ही boss घुमा के भी question किया है, बोला, जो बंदा नहीं दिया, उसका भी record चाहिए, अब ही उसका record आप कैसे दोगे, 17 में 6 दे दिया, अब ही कितना नहीं दिया, अब ही 11 बंदा जो नहीं दिया, अब ही 11 बंदा जो नहीं दिया, वो जो record है, उसी record को हम सब boss को कैसे provide करेंगे, यही है question, तो clear हो गया question, मैं क्या बोला हूँ, question ही है, जो 17 में 6 दे दिया, जो 11 नहीं दिया, उसका भी record boss को देना है, अब ही कैसे आप दोगे, तो सबसे पहले मुझे क्या करना होगा सबसे पहले मुझे मार्क करना होगा कौन सा बंदा बैंक कान नमर को नमबर कौन सा बंधा नेखिया है. का मार्किंग करना होगा तो हम सब करेंगे तो हाइलाइट कर कर सकते या हम सब मार्किंग कैसे करेंगे देखिए जो बंद के अंबर तिया है उसको क्या करना बगल मैं यहां पर पैंक अब जो जो बंदा बैंक कान नमबर दिया है उसी को पेस्ट कर देना इसी में पेस्ट कर देना जो जो बंदा पारन दिया है देखिए ऑल टैप करके उस फाइल में घया हूँ अभी सबसे पहले सेवाग जो इफाइब करोगे ठीक है एक मार्क हो गया वंदा दिया है तो मुझे इसे क्या करना होगा मुझे जितना बार है यह है 6 डेटा को paste करना होगा, 6 डेटा को paste करेंगे तब ही हम सब report दे सकते हैं, देखिए 8 नमबर, देखिए मैं 8 नमबर में गया हूँ, 8 नमबर में क्या है, इसको भी control भी कर देता हूँ, ठीक है, फिर all tap, all tap करके 12 नमबर दिया है, इसको control C कर दिया हूँ, यहां पर 12 है, इ ये करके हम सब रिपोर्ट दे सकते वर इसमें क्या होगा थुड़ा सा बहुत लेंदी हो जाएगा देखेंगे इसमें क्या करना है मनिखे ये इसको हमसुर क्या करेंगे इसमें हमसाथ यहां पर जाके क्या करना है जो जो बंदा बैंक नमबर नहीं दिया है ठीक है देख सकते हैं यह सब बंदा बैंक नमबर नहीं दिया है इसी का सबसस्ट में इसी को हम सब क्या बोलते हैं इसे शटाब घपने करने के बाद बंसर दे पआ है कौनसा दिया यह थीक है रहुका इक संबब यह तो चोटा डेता होगा तो संबाब देखिए छे डेटा है फिर भी मेरा कितना टाइम लग रहा है कॉपी पेस्ट करना भी तो बहुत लगता है ना तो यह बार मुझे कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा अभी बानो जब जहां पर एक हजार इंपलोई है वहां पर 500-600 बैंक अकॉन नमबर दिया है आज 600 नहीं दिया है तो वहां पर क्या कॉपी पेस्ट करो तो पुरा दीन लग जाएगा ठीक है ना रिपोर्ट बनाने में पुरा मेरा दीन चल जाएगा तो उसी टाइम हम सब डेटा तो यहां पर लाना है म पाट हम सब कॉपी पेस्ट करके नहीं करेंगे तो फ्लेर हो गयां डेता कंपाइल क्यू करते है ठोरा सैंब भैंगे तो हमसे सबक्रूंप यहां पर कौन सा बंदा बैंक अकॉन्वर आखा करेंगे कौन सा नहीं पाइगे तो नहीं का मेंने कभा नामाल above यह जो VLOOKUP से जो data compile कर रहे हो यह सबसी ओपिस में vital काम करता है सबसे most important काम होता है data compile करना by VLOOKUP clear हो गया तो VLOOKUP से हम सबसी सर्ची नहीं करते हैं VLOOKUP से data compile भी करते हैं ओई आज सीखना है ओभी दो file में या आप सब बोल सकते हैं दो work sheet दो work sheet में हम सब data compile कर रहे हैं इस वागसीटकुको नाम है जो करते हैं देखिये सबसे जज़धा ऑप keyboard मों आता है आपका प्यटिक काम में तो ज़्यादा ही आता है searching आता है काम में बट उस तो हाँ जब कोई छोड़ा-छोड़ा पोजेक्ट बगरा बनाओगे कोई इन्वाइस बना दिये सार्च करने के लिए उस टाम में आता है बट यह तो all-time office में काम में आता है अब बोलेंगे data को match कराना कैसे match कराएंगे employee code से match कराएंगे ठीक है तो हम सब करते हैं भी lookup सुरू करते देखिए कैसे कर रहा हूं is equal to vl vl करके tap कर दिये फी lookup open lookup value lookup value मतलब जो value से हम सब अभी match कराएंगे इससे पहले क्या बोलेते जो value से search करना बोलेते ना अभी हम सब search नहीं बोलेंगे match कराना तो हमसे जो जो बैलो आभी कौन से मैच करा रहे है तो अबि मुझे चाहिए कराना है तो अब हुझे चाहिए क्या जाए देखिए और एक लोजिक लगहिए बैंक कावन नमबर तो कहां से मुझे bank account लाना है तो इस table में तो bank account नमबर नहीं है तो मेरा जो अलग सा file है bank account लाला जो file है जो अलग सा work sheet है उसमे bank account नमबर दिया हुआ है तो उसी फाइल को मुझे वहां से डेटा को सिलेक्शन करना होगा तो क्या होगा मुझे जो बैंक अकाउन नमर जो फाइल है या बोल सकते हैं आधर जो वार्ट सिट है उसमें जाना होगा तो कैसे जाएंगे और प्लास टैप ठीक है आ चुका हूँ अभी यहां पर क्या करना है टेविल होगा है सिलेक्शन टेबील को पुरा सिलेक्शन केंट होता है कंटूल सिट राओटọn डाउन बहुत बद बर बोल चुका हूँ एसे पुरा डेटा सिलेक्शन करना है अभी क्या करना है और आगे पीछे नहीं करना ही बीध ध deliveries कर ओगे तो फिर data compile नहीं होगा दिक्कत हो, error आजाएगा, अभी क्या करना, टेवी लेरे के बाद क्या होता है, टेवी लेरे के बाद होता है, कॉमा, जब भी आप कॉमा दोगे न, देखिए, मेरा फॉर्मूला, मेरा सामने आ चुका है, फॉर्मूला, देख रहे हैं न, अभी क्या बोला, कलम, इंडेक्स न अभी एंटर करके, देखिए, क्या दे रहा है, तो क्या दे रहा है, एने दे रहा है, कोई दिक्कत ने, क्योंकि यह वाला, इंप्ले कोड उसी फाइल में था ही नहीं, तो मैच ही नहीं होगा, तो क्या देखा, एने ही देगा, अभी एपाद ड्रैग या डबल क्लिक कर दि जिसका जो bank account number था उसी का सामने उसी का right side में आ चुका है तो कितना easy हो गिया ना जो मैं data compile कर रहे थे कितना time लग रहा था ओ देखिए कितना असानी से हम सब कर लिए तो A है data compile data compile हो गिया ठीक है एक टू करके हम सब formula दिखा देते हैं यही है फर्मूला यही है फर्मूला वीडियो को पॉस्ट करके देख लिएगा कोई दिक्कत नहीं है आप इना data compile करने के बाद थोरा सा काम बाकी है कि इससे बॉस्ट को रिपोर्ट देतों उनको भी टेंशन में आ जागा तो हमें जाब भी data देना है इस formula का हटा के देना है इसको सिलेक्शन कर लिए यहांपर क्या करना है ctrl c मने copy इसे का पर right button क्लिक करके क्या करना है देखिए paste itself में अंदर जाना है इसमें value में क्लिक कर देना है जब है क्लिक कर दो के क्या होगा फर्मूला हर जाएगे अब इते अब इसको क्या करना है सिलेक्शन अब फिर फिल्टर को आठा दिए देखिए एक दम कितना इजीली कितना फास्ट मेरा डेटा कंपाइल बंद उसी अलग सा फाइल से मैं इसी बैंक को नम्म लाया हूं कितना इजीली लाया हूं ठीक है ना मुझे बार-बार कॉपी पेस्ट करके लाने का जोड़ती नहीं है आप खुए बॉस को दो यह रिपोट हम सब दे सकते हैं कंट्र से ल कर में लागा दिये बॉस को क्या चाहिए को कौन-कौन बंदा बैंक अकॉन नमर नहीं नहीं दिया डी यह जब यह आब नहीं करोके देखिए यह सब बंदा बंक अकान नमबर नहीं रिचिए कतना बंद गद्था समभब था देख रहे हैं क्योंकि पेस्ट करके the आपके सामने हम दिखाए कितना ताइम लग रहा था वीडियो जो भी बहुत बारा हो रहा है ठीक है तो आसा करते हैं, data compile, आप सब सीख चुके हूँ, डेटा compilation सबसे most important, जो पहांसन है, most important job होता है, office के लिए, बहुत काम का job होता है, ठीक है ना, यह सब क्लिए हो गिर और होगा होगा, तो नेक्स फिर से नया वीडियो लेकर आएंगे तो ओके गाइस आप सब अपना ख्याल रखिएगा